आज जो हमारे मेहमान हैं संजय जी, इनका पत्रकारिता में एक लंबा कैरियर रहा है और उस कैरियर की एक खूबी ये रही है कि उन्होंने देश के दूर दराज क्षेत्रों में काम किया है, जैसे कि बहुत दिनों तक छत्तीसगढ़ में इनका प्रवास रहा और वहाँ भी उन्होंने ज़मीनी स्तर की पत्रकारिता की और उसके बाद आज भी पूर्वांचल के एक केंद्र गोरखपुर में बैठे हुए हैं और वहाँ से पत्रकारिता का कर्म कर रहे हैं। दलितों के प्रश्न पर मोदी सरकार का कैसा रवैया रहा आपके देखने से? आप याद करके बताइए, 2014 में जब मोदी सरकार सत्ता में आती है, दलित प्रश्नों को लेकर मोदी सरकार का रुख क्या रहा?
हम्म। देखिए, दलित प्रश्नों को लेकर के जो सबसे ज़्यादा सबके जेहन में हिट करने वाला जो घटना घटी दो अप्रैल की, पिछले साल की घटना घटी दो अप्रैल पे उस केस को कमज़ोर, S C S T act को जो कमज़ोर करने वाला प्रोविज़न आया, उसको लेके एक पूरे देश में पूरे दलित एकजुट हुए, सड़क पे उतरे, जिसको मीडिया ने भी नहीं दिखाया कि ये उतरने वाले हैं, इस खबर को भी नहीं दिखाया, ऐसा मूवमेंट होने वाले हैं।
स्वतः स्फूर्त वो
स्वतः स्फूर्त, आप देखिए स्वतः स्फूर्त आंदोलन हो गया। दरअसल वो समय एस सी एस टी समाज की ओर से एक अलार्मिंग था सरकार के लिए कि आप जाग जाओ, हम हम जगे हुए हैं, अपने अधिकारों का हनन अभी तो नहीं होने देंगे। उसके बाद आप देखेंगे कि आरक्षण को लेकर फिर एक और चोट पहुंची, तेरह पॉइंट रोस्टर को लेकर के हुआ।
हम्म,
तेरह पॉइंट रोस्टर को लेकर के दो अप्रैल की तरफ बहुत बड़ा मूवमेंट तो नहीं हुआ, क्योंकि इसमें सबसे ज़्यादा ओबीसी प्रभावित हो रहे थे, लेकिन मूवमेंट जो भी हुआ उसका नतीजा यह निकला कि सरकार ने तुरंत अध्यादेश लाई, कैबिनेट की बैठक की। तो ये दो रिसेंट के मुद्दे हैं, इस पे तो सरकार पूरी तरह फ्लॉप साबित हो ही गई। जन आंदोलन के दबाव में आकर के उन्हें निर्णय को पलटना पड़ा।
निर्णय को पलट,
उन्हें ऐसी व्यवस्था करनी चाहिए थी कि भाई कोर्ट का मामला अलग रहे और वो ओबीसी का हित ऑटोमेटिक सुरक्षित कर देते, तो सुरक्षित नहीं कर पाए। सबसे ज़्यादा पीड़ित इसी, पीड़ित तो खैर पहले से ही हो, कोई कांग्रेस की सरकार हो चाहे भाजपा की सरकार हो, एस सी एस टी के लोग पीड़ित हो रहे हैं। लेकिन
जाहिर तभी उनको दलित भी कहा जाता है, दमित भी कहा जाता है, जो उनके दमन और दलन का इस देश में एक ऐतिहासिक एक परंपरा है और निराशा की बात है कि आज भी वो पूरी तरह से समाप्त नहीं हुई।
हाँ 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 जी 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 हाँ और और उसमें एक चीज़ और जोड़ना चाहेंगे, आपको बताएं, आप चूँकि बोल रहे हैं हित की बात है, आप देखेंगे कि जो जैसे ही कोर्ट का फैसला आया, जिस विश्वविद्यालय की वैकेंसी रुकी पड़ी थी वो तुरंत चालू हो गई। अब तक क्यों नहीं निकाल लेते वैकेंसी? पहले से निकालना था ना सरकार की ओर, अगर मानसिकता सही रहती तो विश्वविद्यालय निकालते, केंद्र सरकार के जो विश्वविद्यालय हैं, केंद्रीय यूनिवर्सिटियां हैं, लेकिन उन्होंने नहीं निकाला।
तो ये तो आप तो संजय जी एक जागरूक पत्रकार हैं, तो आप तो जानते होंगे कि ये विभिन्न इकाइयाँ जैसे कि विश्वविद्यालयों की जिनकी आप बात करें, सब अपनी जगह एक स्वायत्त इकाइयाँ हैं, वो संसद के द्वारा स्थापित स्वायत्त इकाई हैं, अपने फैसले लेने के लिए वो स्वायत्त हैं, स्वतंत्र हैं।
हाँ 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 देखिए फैसला लेने के
तो और उसके बाद इस सरकार ने तो कदम उठाया, जैसे कि जब थर्टीन पॉइंट रोस्टर पे डिसीज़न आया, उसके बाद जब नियुक्तियों के विज्ञापन निकलने लगे तो इसी सरकार के अधीन यूजीसी ने उस वक्त एक लेटर जारी करके और पुनर्विचार याचिका जो दायर किया था उसके फैसले के आने तक सभी नियुक्तियों पर रोक लगा दी।
हम्म।
फिर पुनर्विचार याचिका पर भी फैसला आया, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला अपना वापस नहीं लिया और केंद्र सरकार को अंततः जो है फिर अध्यादेश लाकर दूसरी बार दलित प्रश्न के ऊपर जो है समझौता करना पड़ा।
हाँ, उसमें क्या हुआ, उसमें सरकार की मानसिकता ठीक नहीं थी, उसने कोर्ट में पैरवी ठीक से नहीं की, जिस कारण तेरह पॉइंट रजिस्टर में सरकार को ही मुँह खानी पड़ी। उनके वकील जो थे ईमानदार नहीं थे, उनकी मानसिकता कहीं ना कहीं ऐसी रही हुई थी। आप जो बात बोल रहे हैं कि भाई स्वायत्त संस्था है, सबसे पहली बात ये स्वायत्त संस्थाएं हैं, इनको फंडिंग कौन कर रहा है? सरकार पैसे दे रही है ना। जहाँ पे सरकार फंडिंग कर रही है वहाँ पे तो अपने जो उसके एजेंडे हैं, खास करके पब्लिक के हित के एजेंडे हैं, उसको नियंत्रित करने के लिए उसको बाध्य कर सकती है। यूजीसी को कौन मॉनिटर कर रहा है? आखिर यूजीसी की नियुक्ति जो अध्यक्ष की होती कौन है? हमेशा आप देखेंगे जो भी सरकार रहता है उसको प्रभावित करती है। तो फिर आपने यूजीसी को पहले गाइडलाइन करना चाहिए था कि जो वैकेंसी है भरो, जो सीटें रिजर्व सीट की है रिजर्व सीट में वैकेंसी निकालिए। जैसे ही आ, कोर्ट का निर्णय आया, कोर्ट के निर्णय के आड़ में तुरंत अपनी वैकेंसी निकाल दिया, सारे S C S T O B C के सीट ही खत्म, सब जनरल के आने लगे हैं, अचानक से इलेक्शन से पहले ही निकाल दिए। अगर सरकार, चलिए ये तो यूनिवर्सिटी की बात हो गई, अगर दूसरे विभाग हैं जहाँ पे आज भी हजारों पद खाली हैं, इस सरकार में कितनी वैकेंसियाँ सरकारी नौकरी मिली, एक डाटा सरकार पेश करे, कहीं है ही नहीं।
रोजगारों को तो लेके ये सरकार सवालों के घेरे में है, हैं ही, न सिर्फ रोजगारों को लेके बल्कि रोजगार से संबंधित आंकड़ों को भी लेकर ये सरकार सवालों के घेरे में है।
हाँ, हमेशा सरकार घेरे घेरे में रही है। हाँ हाँ। हाँ।
संजय जी, आप ज़मीन से जुड़े पत्रकार हैं और जैसा कि थोड़ी देर पहले हम आपसे जब निजी बातचीत कर रहे थे तो आपने कहा कि आप हमको अपना गांव ज़मीन और अपनी माटी हमको बहुत पसंद है।
जी।
तो वहाँ नरेंद्र मोदी ने जो ये बड़ी बड़ी योजनाएं लॉन्च की जी, और ये सरकार एक्रोनिम्स वाली योजनाएं लॉन्च करने के लिए भी इतिहास में जानी जाएगी, जैसे स्टार्टअप, स्टैंडअप और ऐसे बहुत सारे अप और बहुत सारे डाउन, इनका क्या हाल रहा ज़मीन?
हम्म। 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 देखिए, इसमें एक स्टार्टअप इंडिया को लेकर के बहुत ज़्यादा इस सरकार ने हाइप क्रिएट किया स्टार्टअप पे। तो स्टार्टअप में जो फंडिंग करने की बात सरकार ने घोषणा तो कर दी, लेकिन जो फंडिंग का सिस्टम था वो कैसे रहा? आप कभी भी किसी भी अपने सर्कल के ही लोगों से पूछिए, दूसरे तीसरे चौथे दसवें, हर दसवां व्यक्ति, अगर कोई भी ऐसा बंदा हो जो स्टार्टअप योजना चालू करना चाहता हो, वो बैंक में जाके पूछ ले, या कोई ऐसी एजेंसी है जहाँ पे जाके पूछे कि हम स्टार्टअप चालू करना चाहते हैं, कोई नई चीज़ क्रिएशन है करना चाहते हैं, उसको कहीं से कोई सपोर्ट नहीं है। ये रियलिटी है। जितने भी लोग स्टार्टअप चालू करना चाहते हैं वो उनके पास एक से एक अच्छे आइडिया है, लेकिन उनके पास क्या फंड नहीं है। वो बैंक में जाते हैं तो बैंक सीधे सीधे सिक्योरिटी देखता है कि हम इनको स्टार्टअप के लिए लोन भी दे देंगे तो हमारा फंड रिसोर्स कैसे आएगा। मुद्रा लोन में आप जाएंगे, आप देखेंगे कि आप अपने इर्द गिर्द में देखिए, जो आपका सर्कल है उसमें आप देखिए कि कितने लोग मुद्रा लोन लिए हुए हैं।
अवेल कर
आपको हाँ एक एक आदमी नहीं मिलेगा जो कहे कि हमने मुद्रा लोन ले करके रोजगार क्रिएट कर लिया। आप ठेले खोमचे से खा रहे होंगे, जहाँ से पान खरीदते होंगे, कोई सिगरेट खरीदता है, जहाँ कुछ खाते होंगे, स्ट्रीट फूड्स खाते होंगे, उनसे पूछिए कि उनको ये क्या वो सरकार के मुद्रा लोन से कर रहे हैं क्या?
इस योजना से कोई लाभ नहीं।
इन्होंने पता नहीं किसको दिया है, कुछ दिया है, ऐसा नहीं है दिया है, लेकिन किसको दिया है? जो रियल में नीडी थे उनको तो मिला नहीं। सेम चीज़ आपको किसान कृषि लोन का भी है। आप किसी बैंक के आंकड़े देख लीजिए, कभी भी किसी भी सरकार में, चाहे कांग्रेस की रही हो, यूपीए की सरकार रही हो, चाहे ये सरकार रही हो, कभी बैंकों ने इसे ठीक से इम्प्लीमेंट नहीं किया। अन्नदाता के लिए कभी लोन नहीं दिया इन्होंने। जो लोन दिए इन्होंने वो क्या था कि बड़े किसानों को दिए, जो अच्छे से उसका बैंक की कैटेगरी को पूरा कर लेते थे लाखों में, और उसमें कुछ बहुत शातिर थे जो ख़त्म कर दिए। जो उदाहरण है साक्षात सामने है, आपने देखा कि इसी सरकार के कार्यकाल में महाराष्ट्र के और साउथ के आंध्रा के किसान आए, जंतर मंतर पे कितने दिनों तक आंदोलन किया, नग्न होकर के प्रदर्शन किया।
शारीरिक अवशेषों के साथ भी मृतकों के।
हाँ, अगर आप दे रहे हैं, हाँ, जब आप दे ही रहे हैं, लोन दे रहे हैं, कृषि लोन का हो तो भी नहीं है, तो मुद्रा लोन है, स्टार्टअप लोन है, ये सब चीज़ें हैं। इन्होंने घोषणाएं की, इम्प्लीमेंट करने की बातचीत की, लेकिन जैसे ही उसे इम्प्लीमेंट करने की बात आई, वहाँ पे एक सिस्टम क्रिएट नहीं हुआ जो लोगों तक पहुँचा सके।
संजय जी, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि पिछली बार आपने देखा होगा 2014 के चुनाव नतीजों का जब विश्लेषण हमारे सामने आया था तो ये एक बात निकल कर सामने आई थी कि जो पिछले राजग सरकार को भाजपा नीत जो राष्ट्रीय गठ रा, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की जो सरकार है उसको जो उत, उतना भारी बहुमत या स्पष्ट बहुमत जो भी आप कहिए वो इसलिए मिला कि उसको दलित और पिछड़े वर्ग से एक मतलब अनएक्सपेक्टेड सपोर्ट मिला।
सपोर्ट नहीं मिला। हम्म,
और अभी देखिए कि जब मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ और राजस्थान के चुनाव थे, उन चुनाव में जाने से पहले बीजेपी ने वो फैसला लिया था जिसमें दलित अत्याचार निवारण जो विधेयक है उसमें सुप्रीम कोर्ट के आदेश को पलटने का अध्यादेश लाने के बावजूद सरकार छत्तीसगढ़ में भाजपा हार गई और मध्य प्रदेश में भी भाजपा हार गई।
हम्म।
तो और उसके बाद फिर थर्टीन पॉइंट रोस्टर पे भी सरकार ने जो है कदम वापस लिए हैं। तो क्या लगता है कि 2014 की तरह ही क्या एक बार फिर अभूतपूर्व समर्थन मिलने जा रहा है नरेंद्र मोदी को इस समुदाय का?
देखिए, अभी तो ये सरकार खुद सहमी हुई है।
जो घटनाएं पहले हुई है, है क्या कि मीडिया जो संसाधन है उस पर इन लोगों ने बहुत ज़्यादा येन केन प्रकार नियंत्रण कर रखा है। वो तो अच्छी बात है कि सोशल मीडिया है, फेसबुक है, तो फेसबुक के प्लेटफॉर्म पे बहुत सारी चीज़ें रियलिटी ग्राउंड रिपोर्ट आ जाते हैं या वेब मीडिया पे, डिजिटल मीडिया पे आ जाते हैं, जिस पे अभी हाँ सेंसरशिप की नीति नहीं है।
जहां अभी इनकी सेंसरशिप की नीति
जहाँ जहाँ सेंसरशिप की नीति है वहाँ वहाँ पे आप देखेंगे कि पूरी की पूरी सिस्टम, पूरा पूरा सिस्टम मैनेज्ड दिख रहा है।
मैनेज हो गया।
ग्राउंड हकीकत क्या है कि आप जो बात बोल रहे हैं कि बहुत ज़्यादा अपार जन समर्थन पिछले बार मिला। आप देखेंगे पिछली बार मनमोहन सिंह जी सरकार थी, लगातार दस साल से थी। अपने यहाँ का जो सरकार का ट्रेंड है वो आज़ादी के शुरुआती दिनों तक एक ही रही, फिर बाद में अल्टी पल्टी होती रही, दूसरे गठबंधन आए, सचेत होते गए, लोग जागरूक हुए, दूसरी सरकार बनी। होता क्या है कि कई भी कई बार सिस्टम जब काम करता है तो सिस्टम के लोग और पब्लिक धीरे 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 कंफर्ट जोन में चले जाते हैं। जब कंफर्ट जोन में चले जाते हैं तो स्थिर हो जाते हैं, स्थिर हो जाते हैं तो कुछ नयापन चाहने के लिए इन्होंने शगुफे दिखाए। इस सरकार ने इतने वादे किए कि हम ये कर देंगे, ये कर देंगे, ये कर देंगे, लेकिन जैसे तो पब्लिक में उत्साह जगा कि भाई चलो हो जाएगा, लेकिन जैसे ही सरकार आई तो एक एक करके, एक एक करके, एक एक करके वो सब फ्लॉप होते रहा। अपनी अपना ये कहना है कि जो सरकार ने पिछले साल जो वादे किए थे पिछले चुनाव में, उस वादों को लिस्ट बनाकर ये बताए पब्लिक को, या आप बना के देखिए कि इन इन या, याद वादों पर जो कमिटमेंट किए थे हम वोट मांगने जनता के पास जा रहे हैं। इधर पिछले पाँच सालों में सोशल मीडिया पे बहुत सारी पब्लिक इतनी ज़्यादा एक्टिव हो गई है कि वो इस चीज़ को समझने लगी है। आप खुद सोशल मीडिया पे ऑब्जर्व करेंगे तो यह पाएंगे कि अब पब्लिक जो है पार्टी के बजाय कैंडिडेट को देखना प्रीफर कर रही है। आप खुद सोशल मीडिया पे देखिए, कैंडिडेट को देखेंगे। पहले हमेशा ये बात होती थी कि पार्टी को नहीं कैंडिडेट को वोट दो, लेकिन ये अवेयरनेस धीरे धीरे सोशल मीडिया पे आने लगी है।
कितनी ये अवेयरनेस किस हद तक आई है?
देखिए, जिनके हाथ में मोबाइल आ गया,
आपने देखा 2014 में एक व्यक्ति का एक मेटा नैरेटिव रचा गया और वो नैरेटिव कामयाब रहा।
हाँ। देखिए उसमें क्या होता है कि ये तकनीक था, नए ज़माने का एक नया तकनीक था, और इसे जो है पब्लिक जो है या दूसरे मीडिया संसाधन या दूसरे सचेत लोग हैं, जागरूक लोग हैं, या पब्लिक को जगाने वाले लोग हैं, दूसरी पार्टियां हैं, उन लोगों ने उन लोगों ने उस तकनीक को यूटिलाइज करने को सीखना चाहिए था, वो सीख नहीं पाए। यह जो है पूरी प्लान वे में उस तकनीक का अपने हित में मैक्सिमम फायदा उन्होंने ले लिया। आप देखेंगे कि फेक अकाउंट बना के, फर्जी अकाउंट बना करके, जो भी एक शब्द लोकतांत्रिक तरीके से अगर नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ कोई लिख दिया, सौ गालियाँ पड़ गई ताकि वो चुप हो जाए। तो इनकी तैयारी बहुत पहले से थी। तो ये क्या है कि भारत के लोकतंत्र में अभी तक का जो स्थिति है और रहा है कि भाई अब सपने बेच लो, जो जितनी जादूगरी से सपने बेच ले वो सिकंदर हो गया, जो सपने नहीं बेच पाया फ्लॉप हो गया। तो इस सरकार ने क्या किया कि उसकी तैयारी इतनी ज़्यादा थी पहले से, डिजिटल मीडिया नया नया आया हुआ था, ट्रेडिशनल मीडिया पर उसने नियंत्रण किया ही किया, जैसे भी हो, चाहे विज्ञापन दे के चाहे जैसे भी हो।
तो क्या मतलब वो स्ट्रेटजी फिर कामयाब नहीं होगी?
देखिए स्ट्रेटजी अभी भी चा, चालू हो रहा है। आप देखेंगे कि मैक्सिमम अखबारों में चाहे मैक्सिमम चैनलों में अभी भी विज्ञापन के स्लॉट हो चुके हैं। लेकिन अब क्या है कि सोशल मीडिया में काफ़ी हद तक बहुत सारे लोग सचेत हो गए हैं।
हाँ।
पहले क्या था कि सोशल मीडिया पे आप देखेंगे मतलब बहुत तेज़ी से ये लोग अवेयर होने लगे। पहले सोशल मीडिया पे एक मैसेज पास आउट हुआ कि यहाँ पे ये हो गया, ये हो गया, तुरंत तो दंग दंग तनाव का माहौल क्रिएट हो जाता था। आप पिछले एक साल में देखे होंगे कि ये तनाव अब बहुत कम हो गया है कि कोई अगर सोशल मीडिया के माध्यम से भी दंगा फैलाना चाहे तो अगर कुछ फर्जी वीडियो भी डाल के बोले कि ऐसा हो गया, पता लगे बांग्लादेश का वीडियो, किसी दूसरे देश का आर्मी का वीडियो कि पाकिस्तान ने मार दिया या कहीं और का ऐसे मार दिया, है ना, कितना उतना ही वीडियो दिखाएंगे और उसको शेयर कर दिया और उसमें साथ में लिख देंगे कि असली फलाना हो, असली हिंदू हो तो इसको शेयर करो, एक बाप के बेटे हो तो शेयर करो, ये प्रोपेगेंडा क्रिएट करते थे। लेकिन आज अब ऐसा होने लगा है कि कोई ऐसा डालता है तो चार लोग वहाँ पे कमेंट करते हैं कि ये फेक वीडियो है, ये तो पिछले साल का है या उस समय का है तो वहाँ का है।
हाँ, जागरूकता बढ़ी और इसका प्रभाव देखने को मिलेगा।
अब जागरूकता बढ़ी है तो अभी प्रभाव धीरे धीरे मिलेगा। अगर अब देखिए क्या है कि पार्टियां चूँकि अपना हर तरह, कांग्रेस भी तैयारी कर रही है, यूपीए भी अपनी तैयारी में है, ये भी तैयारी में है, जिसकी तैयारी जितनी ज़्यादा रहेगी, पब्लिक को जो जितना ज़्यादा कन्विंस कर लेगा वो सिकंदर हो जाएगा।